तो साथियों नमस्कार, स्वागत है आप सबका। आशा करता हूं कि आप सब अच्छे होंगे। आज हम लोग एक और मॉडल पेपर सॉल्व करने जा रहे हैं। डिस्क्लेमर के तौर पे मैं आपको पहले ही बता दूं कि ये paper D triple B, UP TGT PGT, LT grade, BPSC TGT PGT और जूनियर के लिए महत्वपूर्ण होगा। ठीक है, चलिए शुरू करते हैं आज का ये कारवां और बहुत ही महत्वपूर्ण अच्छे प्रश्न आपके लिए छांट के लाया हूं। निश्चित तौर पर ये आपकी परीक्षा के लिए तैयारी हेतु बहुत ही लाभदायक सिद्ध होंगे। तो आज का जो सबसे पहला प्रश्न है वो आपके स्क्रीन पे दिखाई दे रहा है। आप लोग कमेंट करके बता दीजिए कि आवाज मिल रही है, वीडियो ठीक चल रहा है, फटाफट आप लोग बता दीजिए जिससे हम आगे बढ़ सकें। तो जल्दी से कमेंट करके बता दीजिए, आवाज मिल रही सबको प्रॉपर, आवाज जा रही है? ठीक है, very good, all is well. सबसे पहला प्रश्न है, निम्न में से कौन सी जयशंकर प्रसाद द्वारा रचित एकांकी है? तो यहां जयशंकर प्रसाद की एकांकियों की चर्चा की गई है। एकांकी, एकांकी जो होती है इसको एक अंक में ही सब कुछ समाप्त कर दिया जाता है, इसलिए इसको एकांकी कहते हैं। क्योंकि जब हम दृश्य काव्य की बात करते हैं, दृश्य काव्य की बात करते हैं तो जो काव्य दिखाया जा सके उसे दृश्य काव्य कहते हैं। और दृश्य काव्य के दो भेद कर दिए गए, दो भेद कर दिए गए, जिसे हम क्या कहते हैं, रूपक और उपरूपक कहते हैं। ठीक है, यहां इनके भेद भी पूछे जाते हैं, रूपक के कितने भेद हुए, उपरूपक के कितने भेद हुए। एक अंकों में जो कथा होती है उसे हम एक अंक एकांकी कहते हैं। ठीक है, यहां बात की जा रही है एक घूंट की। एक घूंट जो है वो 1930 में लिखी गई। इसकी डेट याद रखिएगा, परीक्षा के दृष्टिकोण से इसकी डेट बहुत महत्वपूर्ण है। तो यह इसे आधुनिक ढंग की प्रथम एकांकी कहा जाता है। क्या कहा जाता है? तो इसे आधुनिक ढंग की प्रथम एकांकी, इसे क्या कहा जाता है? इसे आधुनिक ढंग की प्रथम एकांकी स्वीकार किया गया है। ठीक है, यहां पर बात करें तो एक बहुत बड़े एकांकीकार का नाम आता है जिनका नाम है रामकुमार वर्मा। क्या नाम है? रामकुमार वर्मा। रामकुमार वर्मा जो हैं ये हमारे लिए महत्वपूर्ण क्यों है, इन्हें क्यों याद रखना है? तो चूंकि रामकुमार वर्मा एक ऐतिहासिक एकांकीकार हैं। क्या है ये?
ऐतिहासिक। तीनों ने किस तरह की एकांकियां लिखी हैं? तीनों ने ऐतिहासिक एकांकियां लिखी हैं। तो इस दृष्टिकोण से हमारे लिए महत्वपूर्ण कौन हो जाते हैं? रामकुमार वर्मा भी हम एकांकी को जब पढ़ेंगे। प्रथम एकांकीकार कौन है, इस तरह का प्रश्न भी आपसे पूछा जा सकता है। तो भारतेंदु हरिश्चंद्र को प्रथम एकांकीकार किसने माना है? जल्दी जल्दी बताइए। तो यहां हम भारतेंदु हरिश्चंद्र को रख लेते हैं। भारतेंदु हरिश्चंद्र को पहला एकांकीकार किसने माना? प्रथम एकांकी किस आ, कार है ये, ऐसा किसने माना? तो डॉक्टर सत्येंद्र ने। किसने माना है? डॉक्टर डॉक्टर सत्येंद्र ने इनको प्रथम एकांकीकार माना है। इसी तरीके से रामकुमार वर्मा को, रामकुमार वर्मा को प्रथम एकांकीकार किसने माना? जल्दी से बताएं। तो रामकुमार वर्मा को प्रथम, क्या हो रहा है वीडियो? वीडियो रुक कर आ रही है? नहीं, वीडियो रुक के तो नहीं आ रही है, थोड़ा सा नेटवर्क आपका गड़बड़ हो सकता है, बाकी वीडियो एकदम सही चल रही, कोई दिक्कत नहीं है। आपके साथ मैं भी वीडियो को लगा के देखता रहता हूं, जैसे कोई प्रॉब्लम हो तो मुझे मालूम चल जाए, ठीक है। तो वीडियो में कोई प्रॉब्लम नहीं है, एकदम बढ़िया से चल रहा है, ठीक है। एक बार वीडियो को आप बंद करके फिर से शुरू कर लें, तो अगर कोई प्रॉब्लम होगी तो वो खत्म हो जाएगी, ठीक है। एकदम बढ़िया चल रहा है, मस्त चल रहा है, कोई दिक्कत नहीं है, मैं देख पा रहा हूं ये। तो एक मोबाइल में मैं लगा के देखता रहता हूं कि आपको कोई प्रॉब्लम हो तो मुझे मालूम चल जाए। हाँ, अच्छा, एक घूंट की बात आप कर रहे हैं, तो एक घूंट की जो डेट है आपको कहीं उन्नीस सौ उनतीस मिलेगी, तीस मिलेगी, तो एक साल के अंतर को आप परेशानी मत समझिएगा। दरअसल कहीं-कहीं प्रकाशन की तिथि दिख जाती है और कहीं-कहीं लेखन की तिथि लिख जाती है, तो उसके लिए आप परेशान मत होइए। रामकुमार वर्मा को प्रथम एकांकीकार किसने माना? तो रामनाथ सुमन ने माना। किसने माना है? रामनाथ सुमन। रामनाथ सुमन ने इनको प्रथम एकांकीकार माना है, रामकुमार वर्मा को। इसी तरीके से जयशंकर प्रसाद को पहला एकांकीकार किसने माना है? यह बहुत महत्वपूर्ण है।
जयशंकर प्रसाद को, जयशंकर प्रसाद को प्रथम एकांकीकार किसने माना है? बहुत महत्वपूर्ण है। तो इनको नगेंद्र ने माना है, अज्ञेय ने माना है। नगेंद्र और अज्ञेय दोनों नाम याद रखिएगा, दोनों बहुत महत्वपूर्ण है। और एक तीसरे व्यक्ति भी हैं, क्या नाम है? सोमनाथ गुप्ता। सोमनाथ गुप्ता जी हैं, इन्होंने भी जयशंकर प्रसाद को प्रथम एकांकीकार माना है। ठीक है, तो आप ये जान गए कि पहले एकांकीकार कौन है। एकांकी में एक बहुत बड़ी चीज होती है, वो क्या होती है? संकलन त्रय। तो संकलन त्रय में क्या-क्या आता है, यह प्रश्न बहुत बार पूछा गया है। संकलन त्रय में क्या आता है और संकलन त्रय में क्या नहीं आता है, यह परीक्षा के दृष्टिकोण से बहुत महत्वपूर्ण होता है। तो ये आप लोग मुझे कमेंट करके बताएँगे। अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, चित्राधार किस कवि की कृति है? दूसरा प्रश्न है, चित्राधार किस कवि की कृति है? ठीक है, चलिए, तो दरअसल यहाँ पर एक ऐसे रचनाकार हैं जो कि छायावाद में आधार स्तंभ हैं। हम छायावाद की बात करें तो छायावाद क्या है? दो विश्व युद्धों के बीच का एक काल है, यानी कि प्रथम विश्व युद्ध और दूसरी द्वितीय विश्व युद्ध के बीच का जो समय है उसे छायावाद नाम दिया गया। कई बार परीक्षा में पूछ लिया जाता है कि दो विश्व युद्धों के बीच का समय क्या है, तो छायावाद है। 1918 से 1936 का लगभग समय आपको छायावाद के लिए मिलता है। इसके चार आधार स्तंभ कवि हैं जिनको हम प्रसाद, पंत, निराला, महादेवी कहते हैं। एक मजेदार कहानी आपको बताऊँ, हो सकता है कि आप लोग इस कहानी से रूबरू न हो। पूछा जाता है इनका क्रम, आप सूर्यकांत त्रिपाठी निराला की अगर जीवनी देखें तो उनका जन्म कब हुआ वो निश्चित नहीं है। तो निराला जी ने कहा कि मेरा जन्मदिन बसंत पंचमी को मनाया जाए, सरस्वती मां के जन्मदिन के। तो उन्होंने अपना जन्मदिन कब मनाना चालू कर दिया? उन्होंने अपना जन्मदिन बसंत पंचमी को मनाना चालू कर दिया। कब मनाया उन्होंने? वसंत पंचमी को।
क्लियर है? तो अपना जन्मदिन बसंत पंचमी को मनाने लगे। निराला वास्तव में पंत से छोटे हैं उम्र में, ऐसा लोग बताते हैं, इतिहासकार कहते हैं, लेकिन उनको यह था कि मैं बड़ा रहूँ, सबसे आगे रहूँ। इसलिए एक सीक्वेंस भी पूछा जाता है कि इनका सीक्वेंस क्या है, प्रसाद का जन्म कब हुआ, निराला किस क्रम में है, महादेवी किस क्रम में है, तो चारों कवियों का जो सीक्वेंस है वो भी आपसे पूछा जाता है। तो चारों आधार स्तंभ कवियों का सीक्वेंस याद रहे। दूसरा कि चारों कवि जो हैं इनका यह याद रहे कि किस दर्शन को मानने वाले हैं। तो जैसे हम प्रसाद की बात करें तो प्रसाद जो है वो प्रतिभिज्ञा दर्शन, प्रतिभिज्ञा दर्शन, शैव दर्शन को मानने वाले हैं। ठीक है, पंत की बात करें तो पंत किस दर्शन को मानने वाले हैं? तो एक अरविंद थे, अरविंदो, तो अरविंद दर्शन को मानते हैं, ये अरविंद दर्शन को मानते हैं। निराला किस दर्शन को मानते हैं यह भी आपको मालूम होना चाहिए। तो निराला किस दर्शन को मानते हैं? नव वेदांत, याद रहना चाहिए आपको, नव वेदांत दर्शन को मानते हैं। महादेवी वर्मा किस दर्शन को मानती हैं? तो ये महादुखवाद, महादुखवाद या बौद्ध धर्म को, उसके सिद्धांतों को मानती हैं। यहाँ प्रश्न है चित्राधार। अब ये चारों कवियों की जो रचनाएँ हैं वो चारों कवियों की रचनाएँ परीक्षा के दृष्टिकोण से बहुत महत्वपूर्ण है। ठीक है, ये आपने जान लिया। अब सारे कवियों की जो रचनाएँ, जैसे प्रसाद की सारी रचनाएँ आपको रटी हुई होनी चाहिए, पंत की, निराला की, महादेवी की। अब हम चलते हैं जयशंकर प्रसाद पर। दरअसल जयशंकर प्रसाद की यह रचना है, इस रचना का नाम क्या है? चित्राधार। रचना का नाम क्या है साथियों? चित्राधार है। अब यह किस विधा की रचना है, एक तो यही आपसे पूछा जा सकता है। तो ये काव्य कृति है, लेकिन एक और खास बात इसकी है, इन्होंने प्रेम पथिक, उर्वशी, वन मिलन, कानन कुसुम, करुणालय, महाराणा का महत्व, झरना, आँसू, लहर, कामायनी, ये काव्य लिखे। तो इनकी एक रचना झरना है, एक रचना इनकी आँसू है और एक रचना इनकी कामायनी है। तो ये तीनों रचनाएँ बहुत महत्वपूर्ण हैं। झरना क्यों महत्वपूर्ण है? क्योंकि इसे छायावाद की प्रयोगशाला कहा जाता है। क्या कहा जाता है? छायावाद की प्रयोगशाला कहा जाता है। और एक रचना पल्लव है, वो इनकी नहीं है। पल्लव को छायावाद का छायावाद का घोषणा पत्र कहा जाता है। बहुत महत्वपूर्ण है। आँसू की बात करें तो ये एक विरह काव्य है। गीतों, गीत काव्य भी कह सकते हैं, विरह काव्य है। और कामायनी क्या है? ये धरती में प्रलय आई। जैसे सभी धर्मों में आप देखेंगे तो उनके धार्मिक ग्रंथों में मिलेगा कि प्रलय आई धरती पर। तो अभी जायसी की एक रचना है जिसमें प्रलय का वर्णन किया गया, जिसका नाम है अखरावट। और अखरावट में किस शहंशाह की प्रशंसा की गई है? तो अखरावट जो रचना है उसमें शहंशाह बाबर की प्रशंसा की गई है और उसमें भी धरती पे प्रलय की चर्चा की गई है। वैसे कामायनी में भी प्रलय की चर्चा की गई है और इसके सर्गों के नाम पूछता है, सर्गों का सीक्वेंस पूछता है। जैसे पहला सर्ग कौन सा है? चिंता। ठीक है, चिंता की वो पहली रेखा रे विश्वबन की व्याली, ये इसे शुरुआत होती है। अब यहाँ अंतिम सर्ग कौन सा है? आनंद। तो पहला और अंतिम तो आपको याद ही रहना चाहिए कि पहला कौन सा, अंतिम कौन सा है और कुल सर्ग कितने हैं, पंद्रह सर्ग हैं। इसमें एक चीज और याद रखना होता है कि किस दर्शन को रखा गया है और छंद इसमें कौन सा ज्यादा प्रयोग किया गया है कामायनी में। ठीक है, फिर बात करते हैं इस रचना की चित्राधार की। तो इन्होंने अपनी जो रचनाएँ लिखी, जो इन्होंने रचनाएँ लिखी अपनी, वो खड़ी बोली में लिखी। किसमें लिखा इन्होंने? अधिकतर रचनाएँ इनकी किसकी है, कहाँ पर है? खड़ी बोली में है। लेकिन कई बार पूछ लेता है कि जयशंकर प्रसाद का रचना क्षेत्र किस भाषा का है। तो इनका जो रचना क्षेत्र है, यानी कि जो इनका घर है, वो बनारस में है। तो बनारस का मतलब कौन सी भाषा हो गई, कौन सी बोली हो गई? भोजपुरी हो गई। तो जयशंकर प्रसाद का रचना क्षेत्र भोजपुरी, रचनाएँ लिखते हैं खड़ी बोली में, और चित्राधार जो रचना है ये परीक्षा के दृष्टिकोण से इतना महत्वपूर्ण क्यों है? क्योंकि ये जो है इसमें ब्रज भाषा में कविताएँ लिखते हैं। ठीक है, तो ये ब्रज भाषा में लिखित कविताओं का संकलन है।
ठीक है, तो ये परीक्षा के दृष्टिकोण से क्यों इतना महत्वपूर्ण है? क्योंकि ये अब तीन तीन भाषाएं समझ लीजिए आप। ये क्यों महत्वपूर्ण? क्योंकि ब्रज भाषा में लिखित कविताओं का ये संकलन है। ठीक है, ये आप जरूर याद रखिएगा। अब हम बात करें कि ये जो ब्रज की कविताएं हैं वो किस नाम से लिखते थे, तो इन्होंने ब्रज भाषा में भी कविता लिखा है। तो ब्रज भाषा में इन्होंने जो कविता लिखा है वो किस नाम से लिखा है, तो याद रखिएगा कलाधर के नाम से। इन्होंने ब्रज भाषा में जो कविताएं लिखी वो कलाधर के नाम से लिखी, ठीक है। और कई जगह तो इनका नाम झारखंडी भी मिलता है, कलाधर के नाम से इन्होंने रचनाएं लिखी हैं, ठीक है। अब प्रश्न ये आता है कि खड़ी बोली में इनका पहला काव्य संग्रह कौन सा है? ठीक है, पहला काव्य संग्रह, पहला काव्य संग्रह कैसे याद रहेगा आपको, मैं बताऊंगा। दरअसल संग्रह अभी क्या चल रहा है, प्रेम पखवाड़ा चल रहा है। तो प्रेम में लोग क्या करते हैं, कानों में और बालों में कुसुम को फंसा देते हैं। कुसुम मतलब पुष्प को। कौन सा गाना है, गाना तो नहीं याद आ रहा है, प्रसंग बता देता हूं। तो कानों में फूल को फंसा देते हैं पहले पहले प्यार में। तो कैसे याद रहेगा, कानन कुसुम, कानन कुसुम, ये इनकी पहला काव्य संग्रह है जो कि खड़ी बोली में लिखा गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाँ एकदम सही बात है, निराला जी को अद्वैतवाद आप कह रहे हैं, एकदम सही बात है, मैं पूरा तरह से सहमत हूं। यहां पर कुछ लोग ऐसे हैं जो एक से अधिक दर्शन पर भी काम करते हैं। जब आप पढ़ेंगे नव वेदांत, नव वेदांत और अद्वैतवाद, निराला पे कभी अच्छे से बात करेंगे तो आपको समझ में आएगा। दरअसल निराला जो हैं वो उनका संबंध कहां से है? बंगाल से है। और उनके प्रिय कवि कौन है? तुलसीदास हैं। प्रिय कवि कौन है उनके? तुलसीदास हैं। और उनकी कविताओं पर किसका प्रभाव है? बंगाल का। बंगाल पे किसका प्रभाव है? तो रविंद्रनाथ टैगोर का।
ठीक है, तो यहाँ पर नव वेदांत और अद्वैतवाद, लेकिन ज्यादा प्रभाव किसका है उनकी कविताओं पर, तो वो नव वेदांत का है। ठीक है, बाकी ये सारा स्ट्रक्चर है जो चीजें उनको प्रभावित करती हैं। तो निराला पे कभी स्पेशल बात करेंगे तो इस पे बात होगी। मयंक मंजरी किसके द्वारा लिखित नाटक है? मयंक मंजरी किसके द्वारा लिखित नाटक है? गोपाल राम गहमरी, दुर्गा प्रसाद मिश्र, किशोरीलाल गोस्वामी या बालकृष्ण भट्ट? जल्दी से जवाब दें आप सब। मयंक मंजरी किसके द्वारा रचित है? तो मयंक, मयंक किसका पर्यायवाची है? फटाफट बताइए। मयंक किसका पर्यायवाची है? मयंक किसका पर्यायवाची है? और मयंक की महिमा को सबसे ज्यादा कौन पसंद करता है? तो मयंक की महिमा को पसंद करती हैं किशोरियाँ। किशोरियाँ उस पे ज्यादा बात करती हैं। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? मयंक मंजरी नाटक है, किसका है? किशोरीलाल गोस्वामी का। क्या मैं सही उत्तर दे रहा हूँ? मयंक मंजरी, चौपट चपेट, यह भी इनका नाटक है। प्रणयिनी परिणय, यह भी इनका नाटक है। ठीक है। रेखा जी नमस्कार, नीलकमल गौतम, विभा मिश्रा, प्रमोद गुप्ता, भारत श्वेता, सतीश कुमार, और सबका स्वागत है जितने लोग भी आ रहे हैं, ठीक है। तो ये नाटक किसका हो गया? किशोरी लाल गोस्वामी का हो गया। नाटक का नाम क्या है? चौपट चपेट है। और ये किसके द्वारा है? परिणयनी परिणय। और ये दोनों नाटक उन्हीं का है। तो राइट आंसर आपको समझ में आ गया। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। निराला जी द्वारा रचित कविता खंडहर के प्रति। सर मैं क्लास में हूं, मैं क्लास में हूं सर, विनय सर को कॉल कर लीजिए आप। ठीक है, कोई बात नहीं सर, रहने दीजिए सर, क्लास में हूं मैं, क्लास में हूं, एक घंटे बाद सर, एक मिनट रुकिएगा। तो हम बात कर रहे हैं निराला जी द्वारा रचित कविता खंडहर के प्रति निम्न में से किस प्रकार की कविता है? प्रेम गीत, रौद्र रूपी कविता, संबंधों संबोधन गीत है, संबोधन गीत है या व्यंग गीत कविता है? तो फटाफट आप लोग बता दीजिए, जवाब दे दीजिए। निराला जी द्वारा रचित कविता खंडहर के प्रति निम्न में से किस प्रकार की कविता है? प्रेम गीत है, रौद्र रूपी कविता है, संबोधन गीत है या व्यंग गीत है? तो यहां यह प्रेम गीत है नहीं, व्यंग गीत उन्होंने लिखा है एक, लेकिन वह कौन सा है? कुकुरमुत्ता। ठीक है, अभी हम लोगों ने एक दिवस मनाया प्रेम दिवस में, गुलाब दिवस, रोज डे। निराला जी ने पता नहीं उसको टारगेट करके या किसको टारगेट करके लिखा, अबे सुनवे गुलाब भूल नहीं पाई खुशबू रंगो आप, और कहते हैं कि खून चूसा तूने कैपिटलिस्ट, गुलाब को कैपिटलिस्ट कह दिया।
तो निराला की कविताएं हर तरह की हैं। जैसे एक गरम पकौड़ी इनकी कविता है, कुकुरमुत्ता है, बादल के लिए इन्होंने कविता लिखा है, वह तोड़ती पत्थर कविता लिखा है। तो इसीलिए इनको एक क्रांतिकारी कवि कहा जाता है। क्या कहा जाता है इनको? क्रांतिकारी कवि कहा जाता है। निराला जी द्वारा रचित कविताएं जो हैं उसमें खंडहर के प्रति जो कविता है यह किस तरह की कविता है? जैसे इनकी कविता राम की शक्ति पूजा है, राम की शक्ति पूजा, यह कविता क्या है? कृतिवास रामायण पर आधारित है। बंगाली सभ्यता और शक्ति की उपासना को केंद्र में रखा गया है। यह भी काफी चर्चित कविता है। तो यहां पर बात की गई है सी ऑप्शन की, ठीक है। खंडहर के प्रति जो कविता है एक संबोधन गीत है, तो याद रखिएगा क्या है ये, एक संबोधन गीत है। इन्होंने जूही की कली नामक एक कविता भी लिखा है, जूही की कली। यह रचना महावीर प्रसाद द्विवेदी ने सरस्वती पत्रिका में पहली बार छपने से मना कर दिया था। महावीर प्रसाद द्विवेदी कहते हैं भाई इस पर अश्लीलता का आरोप है, क्यों? और दूसरी खास बात इस कविता में यह थी कि यह पहली कविता थी जो मुक्त छंद में लिखी गई थी, मुक्त छंद की प्रथम कविता। क्या है ये? मुक्त छंद की प्रथम कविता है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। हाँ, तुलसीदास इनकी रचना रेखा जी एकदम सही बात है, वो निराला की रचना है। आगे बढ़ते हैं, प्रश्न नंबर पांच पे चलते हैं। निम्न में से कौन सा कहानी संग्रह ममता कालिया का नहीं है? आपको बताना है कि कौन सा ममता कालिया का नहीं है। छुटकारा, सीट नंबर छह, बहुत ही ज्यादा चर्चित है ये सीट नंबर छह में। एक अदद औरत, मुखौटा, उसका यौवन, बोलने वाली औरत आदि इनकी बहुत चर्चित रचनाएँ हैं। किसकी? ममता कालिया की। एक रचना जो यहाँ पर आकाशदीप है वो उनकी नहीं है। ये किसकी है? जयशंकर प्रसाद की है। पूछा गया है कि जयशंकर प्रसाद का पहला कहानी संग्रह वो कौन सा है? तो जैसे इनका पहला कहानी संग्रह 1912 में छाया के नाम से आता है। छाया, प्रतिध्वनि, आकाश गीत, एक मिनट रुकिएगा आप सब। हम्म, आवाज आने लगी है, ठीक है, शुरू करते हैं। तो हम बात कर रहे थे कि जयशंकर प्रसाद की जो पहला कहानी संग्रह है वो छाया था। इसी तरीके से इनका एक कहानी संग्रह है जिसको हम आकाश गीत के नाम से भी जानते हैं। क्लियर है?
चलिए अगला क्वेश्चन बढ़ते हैं। नारीवादी कहानीकार मानी जा सकती हैं, दुलाई वाली कहानी किस रचनाकार द्वारा लिखित है? तो ये इसका प्रश्न है नीचे वाला। दुलाई वाली कहानी किस रचनाकार द्वारा लिखित है? चलिए, तो दुलाई वाली कहानी किस रचनाकार द्वारा लिखित है? तो दुलाई वाली कहानी, एक तो इसकी डेट याद रखिएगा, तो इसकी डेट क्या है? 1907 है। हिंदी की जितनी पहली कहानियाँ हैं उनकी डेट आपको याद रहनी चाहिए। तो दुलाई वाली कहानी जो है वो 1907 की है। किसके द्वारा लिखी गई है? तो बंग महिला के द्वारा लिखी गई है। और इनका एक नाम और है, क्या नाम है? राजेंद्र बाला घोष नाम है। ठीक है, राजेंद्र बाला घोष इनका नाम है। अब बाकी जो कहानीकार हैं, विश्वंभर नाथ शर्मा कौशिक, इनकी एक कहानी बहुत ज्यादा चर्चित है, आप लोगों को याद हो तो जरूर बताइए। एक कहानी हम लोगों ने बहुत बचपन में भी कई बार पढ़ी, बाद में भी पढ़ी, कहानी का नाम है ताई। क्या इन्हीं की कहानी है ये? बताइए आप सब, क्या इन्हीं की कहानी है? ठीक है, अब बात करते हैं मन्नू भंडारी की। तो यहाँ दुलाई वाली कहानी जो है बंग महिला की कहानी है। इन्हें राजेंद्र बाला घोष के नाम से जाना जाता है और इन्हें प्रथम कहानी लेखिका के रूप में भी जाना जाता है। इन्हें क्या जाना जाता है? प्रथम कहानी लेखिका के रूप में। कहानी लेखिका के रूप में भी इन्हें जाना जाता है। अच्छा, ग्रेजुएशन सेकेंड ईयर में पढ़े हैं, वेरी गुड, बहुत अच्छा। एक कहानी इनकी और बहुत अच्छी है, कहानी का नाम है रक्षाबंधन। ठीक है, रक्षाबंधन जो कहानी है यह भी इन्हीं की है। क्लियर है? मन्नू भंडारी की बात करें, मैं हार गई, यही सच है, एक प्लेट सैलाब, तीन निगाहों की एक तस्वीर और त्रिशंकु। तो यही सच है और त्रिशंकु बहुत महत्वपूर्ण है। यही सच है, त्रिशंकु, एक प्लेट सैलाब, ये इनकी रचनाएँ हैं, तो इसको जरूर याद रखिएगा। चलिए, राय कृष्ण दास भी यहाँ पर आपको मिल रहे हैं, ये भी एक महत्वपूर्ण कहानीकार हैं। तो कई बार पूछ लिया जाता है कि इनमें से कौन रचनाकार कहानीकार नहीं है। अगला प्रश्न, हमारी जापान यात्रा किसके द्वारा रचित यात्रा वृत्तांत है? हमारी जापान यात्रा तो ये किसकी है? कन्हैया लाल मिश्र प्रभाकर की है। कैसे याद रखेंगे कि जो कन्हैया हैं वो कहां गए? जापान की यात्रा करने के लिए जाते हैं। यूरोप यात्रा में छह मास राम नारायण मिश्र की है। यूरोप यात्रा में छह मास। दूसरा, शिवप्रसाद गुप्त की बात करें तो एक यहाँ और आपकी रचना है जो बहुत महत्वपूर्ण है, पृथ्वी प्रदक्षिणा।
आप सब बताएं किसका है? पृथ्वी प्रदक्षिणा, प्रदक्षिणा, प्रदक्षिणा। ध्यान रखिएगा, ये कई बार परीक्षाओं में पूछा गया है कि किस विधा की रचना है, किस विधा की रचना, रचना है प्रदक्षिणा। तो इसकी विधा आपको याद रखना है, पृथ्वी प्रदक्षिणा किस विधा की रचना है, मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न है। तो पृथ्वी प्रदक्षिणा 1914 में यात्रा वृत्तांत है और रामेश्वर यात्रा जो है वो बद्रिक राम श्राम की यात्रा पर लिखा गया है, देवी प्रसाद खत्री द्वारा रचित है। तो जापान की यात्रा करने कौन जाते हैं? तो कन्हैयालाल मिश्र प्रभाकर जाते हैं। ठीक है, चलिए समझ में आ गया। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। महादेवी वर्मा की रचना पथ के साथी किस विधा में है? ठीक है, महादेवी वर्मा की रचना पथ के साथी किस विधा के अंतर्गत है? साक्षात्कार है, निबंध है, संस्मरण है या उपन्यास है? महादेवी वर्मा की जितनी रचनाएं हैं, महादेवी वर्मा की जितनी रचनाएं हैं, सभी रचनाएं महत्वपूर्ण हैं और उन रचनाओं में विधा जरूर पूछी जाती है कि कौन सी रचना किस विधा की है। खास करके जो इनके यात्रा वृत्तांत और संस्मरण हैं उनको लेकर बड़ा कंफ्यूजन रहता है, तो ध्यान रखिएगा वो आपसे पूछा जरूर जाएगा, वो आपसे पूछा जरूर जाएगा, तो एकदम से इसको याद रखिएगा। ठीक है, यहां पर है पथ के साथी। अब आप इसको कैसे याद रखेंगे?
तो दरअसल जब आप किसी के पथ में साथी बनते हैं तो लोग उसको क्या करते हैं, याद रखते हैं। और जब किसी विधा को याद रखा जाता है, तात्पर्य उसका हुआ संस्मरण। और पथ के साथी में कुल 11 लोग उनके साथ हैं। कितने लोग उनके साथ हैं? 11 लोग उनके साथ हैं। तो इस तरीके से ये बहुत महत्वपूर्ण है, ठीक है। तो पथ के साथी, चलिए, दरअसल पथ के साथी जो लिखा गया है महादेवी वर्मा के द्वारा, और ये बहुत ही चर्चित है, इसमें 11 लोगों का नाम है जो परीक्षा के दृष्टिकोण से बहुत महत्वपूर्ण है। तो आप सब चाहें तो इन 11 लोगों का नाम लिख लीजिए। कई बार परीक्षा में पूछा गया है कि इसमें कौन है और कौन नहीं है। उन्होंने सबसे पहले स्थान पर लिखा है दद्दा को। किसको लिखा है? दद्दा को। और दद्दा कौन है? आप लोग कमेंट करके बताएं मुझे, दद्दा कौन है? दद्दा कौन है? तो उन्होंने दद्दा के नाम से मैथिली शरण गुप्त किसको रखा है? मैथिली शरण गुप्त को दद्दा कहा है। दूसरे स्थान पर उसने निराला, निराला को वो क्या मानती थी? तो निराला को वो भाई मानती थी, तो उन्होंने निराला भाई लिखा है। तीसरा, तीसरे पे उन्होंने लिखा है संस्मरण प्रेमचंद, बहुत महत्वपूर्ण है ये सारे नाम। चौथा प्रसाद, सॉरी पांचवा सुमित्रा नंदन पंत, छठवां सुभद्रा कुमारी चौहान, सातवां प्रणाम के नाम से उन्होंने लिखा है। क्या नाम रखा है? प्रणाम नाम रखा है। प्रणाम, यह भी पूछा जाता है कि प्रणाम के नाम से उन्होंने किसको कहा है? तो रविंद्रनाथ ठाकुर को उन्होंने प्रणाम किया है और टाइटल भी उसका उसी तरह से रखा है। आठवें पे बात करें, पुण्य स्मरण। पुण्य स्मरण के नाम से उन्होंने किसको स्थान दिया है, यह भी बहुत महत्वपूर्ण है। तो पुण्य स्मरण उन्होंने किसको कहा है? तो महात्मा गांधी को, महात्मा गांधी को उन्होंने पुण्य स्मरण कहा है। नौवां, राजेंद्र बाबू। तो भाई राजेंद्र बाबू का मतलब क्या है? तो बाबू राजेंद्र प्रसाद, यहाँ पर क्या तात्पर्य हो जाता है? बाबू राजेंद्र प्रसाद, राजेंद्र बाबू का तात्पर्य हो जाता है। उन्होंने कहा है जवाहर भाई। मजेदार बात यह है कि वो जवाहर भाई हैं कौन? तो जवाहर भाई का मतलब जवाहरलाल नेहरू, बहुत महत्वपूर्ण है। जिससे उनका जिस तरीके का संबंध था उसी तरह के संबंध को इन्होंने यहाँ पर रखा है। ठीक है, संत राजर्षि, और ये कौन है? पुरुषोत्तम दास टंडन। साथियों, ये जो 11 नाम हैं UPTGT PGT के दृष्टिकोण से महत्वपूर्ण है, एलटी के दृष्टिकोण से बहुत महत्वपूर्ण है, तो सभी दृष्टिकोणों से बीपीएससी के दृष्टिकोण से बहुत महत्वपूर्ण है। ये सारे नाम आपको याद रहने चाहिए। ठीक है, यहाँ से प्रश्न चूँकि आपसे पूछे जाएँगे तो फटाफट इसका एक स्क्रीनशॉट ले लीजिए। क्या कर लीजिए, क्लियर है, ले लिया आपने। चलिए अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। पंचवटी खंड काव्य की रचना किस कवि द्वारा की गई? देखिए बहुत कंफ्यूज करने वाले प्रश्न है ये। तो एक रचना है जिसका नाम है पंचवटी प्रसंग और एक रचना है जिसका नाम है पंचवटी। ये हमेशा कंफ्यूज करने वाली रचनाएँ हैं और ये परीक्षा में उसी तरह से कंफ्यूजन क्रिएट करती हैं। ठीक है, अब चलिए, अब देखते हैं कि वास्तव में क्या सच्चाई है इस प्रश्न की, क्या सही उत्तर आपके अनुसार होना चाहिए। तो यहाँ पर पंचवटी जो है मैथिली शरण गुप्त के द्वारा लिखी गई रचना है। पंचवटी जो है वो मैथिली शरण गुप्त के द्वारा लिखी गई है और ये क्या है, एक खंड काव्य है। किस तरह का काव्य है? तो यह एक खंड काव्य है। समझिएगा किस तरह की रचना है ये, तो ये खंड काव्य है। क्लियर है? खंड काव्य का तात्पर्य क्या होता है कि जहाँ पर किसी एक घटना को महत्व दिया जाए, किसी जीवन के एक पक्ष को महत्व दिया जाए, उसे हम क्या कहते हैं, खंडकाव्य कहते हैं। तो पंचवटी जो है 1925 में लिखा गया, इसकी डेट भी याद रखिएगा। तो पाँच से पाँच में गुणा करिए तो क्या हो जाता है, 25 हो जाता है। पाँच पचम पच्चीस। तो पंचवटी यानी कि पाँच का जब स्क्वायर कर देंगे तो 25 हो जाएगा। तो आपको याद रखना है कि इस रचना की तिथि क्या है, तो 1925 है। परीक्षा के दृष्टिकोण से यह काफी महत्वपूर्ण है। मैथिली शरण गुप्त पंचवटी प्रसंग जो कि एक खंड काव्य है, और निराला ने जो लिखा, सॉरी मैथिली शरण गुप्त ने पंचवटी लिखा है और निराला जी ने पंचवटी प्रसंग लिखा है। निराला ने क्या लिखा है, पंचवटी प्रसंग लिखा है, जो कि एक काव्य रचना है। ठीक है, क्या है, एक काव्य रचना है। समझ में आ गया? चलिए, वेरी गुड। तो ये हमेशा याद रहेगा। गुप्त जी की एक रचना बहुत ज्यादा चर्चित है। वो रचना भारत में युवा जो हैं, युवाओं को एकदम से आगे ला देती है। युवा उस रचना को लेकर इतना उत्साहित होते, इतना प्रोत्साहित होते हैं, वो रचना बहुत महत्वपूर्ण हो जाती है। तो कौन सी रचना है आप बताइए, और उस रचना के कारण इनको पुरस्कार भी मिल गया था। राष्ट्रभक्ति से ओतप्रोत एक कविता है, तो आप सब बताइए फटाफट।
जय जय स्वर्गागार सम भारत कारागार, जय जय स्वर्गागार सम भारत कारागार, पुरुष पुरातन का जहां हुआ नया अवतार। जय जय स्वर्गागार सम भारत कारागार, पुरुष पुरातन का जहां हुआ नया अवतार। ये पंक्ति कहां से ली गई है? क्योंकि ये पंक्ति जो है राष्ट्रभक्ति भर देती है देश के युवाओं में, और ये पंक्ति प्रस्तावना में लिखी गई है। किस रचना की प्रस्तावना में यह पंक्ति लिखी गई है? मानस भवन में अर्च जन जिसकी ज्वार आरती, भगवान भारतवर्ष में गूंजे हमारी भारती। हो हो भद्रा भावो विजय भारती है भगवते, सीतापते सीतापते गीता मते गीता मते। तो ये जो बात कर रहे हैं हम 1912 की रचना है, और ये रचना भारत भारती के नाम से है। किस नाम से है? तो यह रचना भारत भारती के नाम से है और बहुत ही ज्यादा चर्चित रचना है। पंचवटी के बाद भारत भारती। तो ये रचना कालजयी रचना है। कालजयी रचना हम उस रचना को कहते हैं जो रचना हमेशा के लिए अमर हो जाती है। इसी तरह से इनकी एक और रचना है जो अमर है, जैसे जयद्रथवध, भारत भारती, पंचवटी, झंकार, साकेत, यशोधरा, जय भारत, द्वापर। लेकिन एक रचना है जो इनकी अमर है। रचना का नाम क्या है? साकेत है। हाँ जी, एकदम सही बात है। साकेत पर इनको मंगला प्रसाद पारितोषिक सम्मान मिला। गुप्त जी अपना जो साहित्यिक गुरु है वो महावीर प्रसाद द्विवेदी को मानते थे, और इसी रचना पर भारत भारती पर इनको राष्ट्र कवि सम्मान मिला। भारत भारती पर इनको कौन सा सम्मान मिला? तो राष्ट्र कवि सम्मान मिला।
और इसी नाम से एक पुरस्कार भी भारत, उत्तर प्रदेश सरकार ने स्टार्ट किया है, भारत भारती। ये उत्तर प्रदेश हिंदी संस्थान का सबसे बड़ा साहित्यिक पुरस्कार है, ये भी आप याद रखेंगे, जो कि भारत भारती के नाम से दिया जाता है। 1982 में पुरस्कार शुरू किया गया था और आज तक ये दिया जा रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्न उपन्यासों में कौन सा उपन्यास फणीश्वर नाथ रेणु का नहीं है? लो भैया, गढ़ कुंडार, परती पर कथा, जुलूस, मैला आंचल। कौन सा उपन्यास फणीश्वर नाथ रेणु का नहीं है? बहुत आसान सा प्रश्न है, फटाफट बता दीजिए। तो गढ़ कुंडार जो है वो इनका उपन्यास नहीं है, जबकि परती पर कथा, जुलूस, मैला आंचल सब इनका है। मैला आंचल की डेट याद रखिएगा उन्नीस सौ चौवन है। ये हिंदी का प्रथम आंचलिक उपन्यास माना जाता है। दीर्घ तपा, कितने चौराहे, पलटू बाबू रोड, राम रतन राय बहुत महत्वपूर्ण है। इनका एक उपन्यास है पलटू बाबू रोड। क्या नाम है? पलटू बाबू रोड। अभी जब नीतीश कुमार ने अपना पहला बदला तो इस उपन्यास को लोग खूब शेयर करने लगे थे, पलटू बाबू रोड नामक उपन्यास को। ठीक है, तो उन्नीस सौ चौवन का ये बहुत चर्चित उपन्यास है मैला आंचल, ये भी याद रखिएगा। अगला है, विकलांग श्रद्धा का दौर किसके द्वारा लिखा गया है? ये जो है विकलांग श्रद्धा का दौर, दरअसल ये व्यंग परक उपन्यासकार हैं। किस तरह के हैं? व्यंग परक उपन्यास लिखते हैं और इनके उपन्यास ललित उपन्यास की श्रेणी में भी रखे जा सकते हैं। ठीक है, ललित उपन्यास। अब इनके उपन्यासों में हम देखें हमें क्या मिलता है। व्यंग परक, और व्यंग परक उपन्यास इनके और कौन से हैं? विकलांग श्रद्धा का दौर 1980 में, और इस निबंध पर साहित्य अकादमी पुरस्कार भी इनको मिला 1982 में। क्या मिला?
साहित्य अकादमी पुरस्कार इनको दिया गया। जैसे उनके दिन फिरे पगडंडियों का जमाना, वैष्णो की फिसुड़न, ठिठुरता हुआ गणतंत्र, तुलसी चंदन घिसे, कहत कबीर, आवारा भीड़ के खतरे, प्रेमचंद के फटे जूते। बहुत महत्वपूर्ण है इनका। किसका? परसाई जी का। नेक्स्ट, जनता मुझसे पूछ रही है, क्या है? जनता मुझसे पूछ रही है क्या बतलाऊं, जन कवि हूँ मैं, साफ कहूँगा क्यों हकलाऊं, पंक्तियाँ किसकी हैं? जल्दी बताइए। नागार्जुन। जनता मुझसे पूछ रही क्या बतलाऊं, जन कवि हूँ मैं, साफ कहूँगा क्यों हकलाऊं। किसकी है? नागार्जुन की है। और ये किस तरह के रचनाकार हैं? ठीक है, ये किस तरह के रचनाकार ये भी रखना है। तो ये बहुत महत्वपूर्ण रचनाकार हैं और इनकी रचनाओं में क्या मिलता है? खास करके प्रगतिवादी चेतना, इनकी रचनाओं में प्रगतिवादी चेतना देखने के लिए मिलती है। प्रगतिवादी चेतना है, मार्क्सवाद से गहरे प्रभावित हैं। युगधारा, सतरंगे पंखों वाली, तुमने कहा था, प्यासी पथराई आँखें, भस्मांकुर, हजार हजार बाहों वाली, तालाब की मछलियाँ, ये इनके महत्वपूर्ण है। इनकी एक और पंक्ति है जो खूब पूछी जाती है, रोजी रोटी हक की बातें जो भी मुँह पर लगाएगा, रोजी रोटी हक की बातें जो भी मुँह पर लाएगा, कोई भी हो निश्चय ही वो कम्युनिस्ट कहलाएगा, कोई भी हो निश्चय कम्युनिस्ट कहलाएगा। पाँच पूत भारत माता के दुश्मन था खूंखार, और गोली खाकर एक मर गया, बाकी रह गए चार, बाकी रह गए चार। इस तरह की बात कहते हैं ये। रोजी रोटी हक की बातें जो मुँह पर लाएगा, कोई भी हो निश्चय वो कम्युनिस्ट कहलाएगा। पाँच पूत भारत माता के दुश्मन था खूंखार, और गोली खाकर मर गया, बाकी रह गए चार। अब ध्यान रखिएगा कि पाँच वो कौन है, ये इनकी बहुत चर्चित रचना है, बहुत चर्चित कविता है, पाँच पूत भारत माता के, पाँच पूत भारत माता के, ये इनकी रचना है। तो पाँच पूत कौन थे और एक कौन मर गया, ये मुझे आप कल तक बताइएगा, खोज के खूब खोजिएगा और इनकी कविता पढ़ लेंगे तो आपको अपने आप मालूम चल जाएगा कि वो पाँच पूत कौन थे और एक पूत कौन मर गया, कितने बचे। तो ये अपने आप आप हमको बता देंगे। नागार्जुन बहुत चर्चित कविताएँ लिखते हैं, लिखे हैं और सब परीक्षा के दृष्टिकोण से महत्वपूर्ण है। हजारी प्रसाद द्विवेदी का प्रथम निबंध संग्रह कौन सा है? फटाफट बताइए। प्रथम निबंध संग्रह की बात करें तो 1948 में इन्होंने एक निबंध संग्रह लिखा जिसका नाम है अशोक के फूल। क्या लिखते हैं ये? अशोक के फूल नामक निबंध संग्रह लिखते हैं। कल्पलता, मध्यकालीन धर्म साधना, कुटज बहुत महत्वपूर्ण है, इसकी डेट आप ज़रूर याद रखिएगा। कुटज जो है वो 1964 का है, यानी कि आप इसकी डेट याद कर सकते हैं कि चीन युद्ध के आसपास का जो समय है उसी समय इन्होंने लिखा है। विचार और वितर्क, विचार और प्रवाह, साहित्य सहचर और आलोक पर्व। आलोक पर्व मोस्ट इंपॉर्टेंट है, ये आप मुझे बताएँगे कि आलोक पर्व पर कौन सा पुरस्कार मिला है इन्हें। आलोक पर्व इनका निबंध है जो कि 1972 में लिखा गया। आप सब कमेंट करके बताएँगे कि आलोक पर्व पर इनको कौन सा पुरस्कार मिला। बहुत महत्वपूर्ण है आलोक पर्व 1972। इनके निबंधों को क्या कहा जाता है? ठीक है, इन्होंने निबंध को क्या कहा है? स्वयं ने इन्होंने निबंध को कुछ कहा है? तो इन्होंने कहा है व्यक्ति की स्वाधीन, किस तरह का व्यक्ति है? स्वाधीन है, लेकिन उसकी चिंता, व्यक्ति की स्वाधीन चिंता की उपज। तो यह कथन किसका है? हजारी प्रसाद द्विवेदी हैं। हजारी प्रसाद द्विवेदी ने स्वयं के निबंधों को क्या कहा? व्यक्ति की स्वाधीन चिंता की उपज कहा है। याद रखिएगा क्या कहा इन्होंने? तो व्यक्ति की स्वाधीन चिंता की उपज कहा है और राइट आंसर होगा अशोक के फूल 1948। बहुत महत्वपूर्ण है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ़ बढ़ेंगे। अगला प्रश्न है, निम्न विकल्पों में से कौन सा विकल्प रचना का रचना की दृष्टि से गलत है? नागार्जुन, युगधारा, शिवमंगल सिंह सुमन, वीणा, त्रिलोचन धरती, केदारनाथ अग्रवाल, युग की गंगा। चलिए जल्दी जल्दी बताइए। जो पेड स्टूडेंट है, क्योंकि 9 बजे से क्लास होती है तो थोड़ा सा लेट है, पंद्रह, नौ पंद्रह से हम लोग स्टार्ट करेंगे वो क्लास, तो आप लोग अभी इसको देख लीजिए। चौदहवां जो प्रश्न है, निम्न विकल्पों में से कौन सा एक विकल्प रचनाकार रचना की दृष्टि से गलत है? फटाफट कमेंट करके बताइए।
तो हम देख रहे हैं कि शिवमंगल सिंह सुमन यहाँ बीड़ा की बात कर रहे हैं, तो बीड़ा तो है नहीं इनकी रचना। बीड़ा किसकी रचना है? 1927 में लिखी गई रचना है, किसकी है? सुमित्रा नंदन पंत की है। सुमित्रा नंदन पंत की है। बहुत ही महत्वपूर्ण कवि हैं, अभी इन पे हम लोगों ने बराबर चर्चा किया था। शिवमंगल सिंह सुमन की जो रचनाएं हैं, हिल्लोल, जीवन के गान, युग का मोल, प्रलय सजन, विंध्य हिमाचल, मिट्टी की बारात, वाणी की बथा। तो मिट्टी की बारात और वाणी की बथा बहुत महत्वपूर्ण है, ये जरूर याद रखिएगा। मिट्टी की बारात और वाणी की व्यथा, यहां ये दोनों, ये प्रश्न खास करके पूछा जाता है कि मिट्टी की बारात किस विधा की रचना है। क्या पूछा जाता है कि मिट्टी की बारात किस विधा की रचना है। तो बताइए आप सब, मिट्टी की बारात किस विधा की रचना है? बाकी सारा ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मैला आंचल उपन्यास कहां का चित्रण है? बांदा, मेरीगंज, बरेली, हरदोई। तो आप सब जानते हैं मेरीगंज है, ठीक है। आप लोगों को कमेंट करके हमें बताना है कि आ, गोदान उपन्यास में किस गांव का चित्रण है? गोदान में किस गांव का चित्रण है, किस गांव का वर्णन है? यह प्रश्न कई बार पूछा गया है। जैसे कुछ उपन्यास है जिनके गांव आपको याद ही रखना है, जैसे राही मासूम रजा का आधा गांव जरूर याद रखिएगा। इसी तरीके से मैला आंचल का, राग दरबारी का, इन सबका आपको जरूर याद रखना है। ये पूर्णिया के मेरीगंज गांव का चित्रण किया गया है और इसके पात्र भी पूछे जाते हैं, ठीक है। तो यहां पर दोनों पात्रों का नाम आप याद रखेंगे, प्रशांत और कमली की प्रेम कहानी है। प्रशांत डॉक्टर है, ठीक है, और कमली जो है एक ऑफिसर की बेटी है। रेणु जी के उपन्यासों में दीर्घ तपा, जुलूस, कितने चौराहे, पलटू बाबू रोड, राम रतन राय बहुत महत्वपूर्ण है। कई बार पूछा गया है कि इनका कौन सा उपन्यास अधूरा है। आप लोग कमेंट करके बताएं कि कौन सा उपन्यास इनका अधूरा है। तो इनका एक अपूर्ण उपन्यास है, नाम है इसका राम रतन राय। यह इनका उपन्यास पूर्ण नहीं है, यह उपन्यास इनका किस तरह से है, अपूर्ण, ठीक है। अब यहां एक चीज और पूछा जाता है कि इनका जो उपन्यास है, ये जो उपन्यासकार हैं, इनके साहित्यिक गुरु कौन थे? मतलब इनके साहित्यिक गुरु कौन थे?
साहित्यिक गुरु। कमेंट करके बताना है आपको किनके साहित्यिक गुरु कौन थे। देखते हैं कितना लोग सही जवाब देते हैं। साहित्यिक गुरु कौन थे, मैंने आपको बताया है। तो नाम है सतीनाथ। क्या नाम है? सतीनाथ भादुड़ी। क्या नाम है? सतीनाथ भादुड़ी इनके साहित्यिक गुरु हैं। और वो साहित्यिक गुरु हैं वो कहां के हैं? तो याद रखिएगा ये हैं बंगला। ये कौन है? तो ये बंगला उपन्यासकार हैं और ये इनके साहित्यिक गुरु हैं। परीक्षा के दृष्टिकोण से बहुत महत्वपूर्ण है। नेक्स्ट क्वेश्चन, रूपक रहस्य नामक आलोचनात्मक ग्रंथ के रचनाकार कौन है? थोड़ा जल्दी जल्दी कर लेते हैं। सोलह का सही उत्तर क्या होगा? श्याम सुंदर दास राइट आंसर होगा, श्याम सुंदर दास। इन्होंने लिखा है साहित्यालोचन, भाषा विज्ञान, हिंदी भाषा का विकास, हिंदी भाषा और साहित्य, ये इनकी रचनाएं हैं। सत्रह नंबर का प्रश्न है, सिंदूर की होली नाटक रचना किसके द्वारा लिखा गया है? बहुत ही चर्चित रचना है 1934 में, लक्ष्मी नारायण लाल। ध्यान रखिएगा, लक्ष्मी नारायण लाल, लक्ष्मी नारायण लाल। यहां पर आप कई बार कंफ्यूज हो जाते हैं कि लाल होगा कि मिश्र होगा, तो मैं आपको एक ट्रिक बता देता हूं, जिंदगी में भी नहीं भूलेगा। देखिए जो यहां पर सिंदूर है, सिंदूर का रंग कैसा होता है? लाल होता है। और यहां पर क्या है? ये भी लाल है। तो कैसे याद रहेगा ये किसने लिखा है? तो ये सिंदूर लाल होता है, तो सिंदूर की होली लक्ष्मी नारायण लाल का है। क्लियर है कि नहीं है? यही कंफ्यूजन है और यही गलती होती है। यहां पर हम बात करें तो ये इसका उल्टा है, लाल नहीं होगा, और यही मन में रह जाता है। तो ये लक्ष्मी नारायण लाल का नहीं है। सिंदूर की होली नाटक किसका है बताइए? कितने लोग हैं? हाँ एकदम सही है, अरुणदीप जी ने एकदम सही बात पकड़ लिया। ये गलती होती है, लोग ऐसे जोड़ लेते हैं, लेकिन ये आपको याद रखना है कि सिंदूर केवल लाल नहीं होता, सिंदूर कई रंगों से मिश्रित होता है। अब आप देखेंगे कि पहले सिंदूर का रंग लाल होता था, अब तो सिंदूर में भी कई कलर मिलते हैं। क्या सिंदूर केवल लाल होता है? नहीं, सिंदूर के कई रंग होते, मतलब सिंदूर का जो रंग है वो मिश्रित होता है। सिंदूर कैसा होता है? मिश्र होता है। सिंदूर का रंग लाल नहीं होता, सिंदूर का रंग मिश्र होता है। अब कंफ्यूजन आपका दूर हो गया, यानी कि राइट आंसर क्या होगा? लक्ष्मी नारायण मिश्र होगा। और यहां लक्ष्मीकांत लाल लिखा है, तो वैसे भी ये गलत ही था, Lakshmi Narayan Mishra the right answer. Next question है, रीतिकाल लगभग कितनी शताब्दियों तक चला?
बताइए कितने शताब्दियों तक ये चला? तो रीतिकाल जो है 1700 से लेके 1900 तक चलता है, मतलब 100, 200, 200 साल तक चलता है। आदिकाल 1050 से 1375, भक्तिकाल 1375 से 1700, रीतिकाल 1700 से 1900, आधुनिक काल 1900 से अब तक। ठीक है, ये याद रखिएगा, बहुत ही महत्वपूर्ण है परीक्षा के दृष्टिकोण से। आधे अधूरे नाटक किसके द्वारा रचित है? ये प्रश्न कई बार पूछा गया है। तो उन्नीस सौ उनहत्तर का नाटक है आधे अधूरे, किसका नाटक है? उन्नीस सौ उनहत्तर का है। और ये किसके द्वारा लिखा गया है? मोहन राकेश के द्वारा लिखा गया है। और यह नाटक जो है एक व्यक्ति की पूर्णता की तलाश करता है और मील का पत्थर भी इस नाटक को कहा जाता है। क्या कहा जाता है? मील का पत्थर। तो इस नाटक को क्या कहा जाता है? इस नाटक को मील का पत्थर कहा जाता है। ठीक है, इस नाटक के पात्र भी पूछे गए हैं, सावित्री, बिन्नी, अशोक, किन्नी, मनोज, काले कपड़ों वाला पुरुष, ये बहुत महत्वपूर्ण है। महेंद्रनाथ सिंघानिया, जुनेजा, तो कई बार जुनेजा पूछे जाते हैं और किन्नी पूछी जाती है। आषाढ़ का एक दिन इनका बहुत चर्चित नाटक है। लहरों के राजहंस, आधे अधूरे, पैरों तले जमीन और रात बीतने तक भी जिसकी चर्चा की जाती है। ठीक है, अगला प्रश्न है, शेखर एक जीवनी के शेखर का चरित्र मूलतः किस प्रकार का है? व्यंगात्मक है, शांत है, प्रकृति प्रेमी है या विद्रोही है? तो शेखर एक जीवनी जो है, पहला चीज ये पूछा जाता है कि किस तरह का उपन्यास है, तो आप बताएंगे कि यह जीवनी परक उपन्यास है। नहीं, यह आत्मकथात्मक उपन्यास है। आत्मकथात्मक उपन्यास है। ठीक है, इसके अलावा ये पूर्व दीप्त शैली में लिखा गया उपन्यास है। किस तरह का उपन्यास है? तो यह पूर्व दीप्त शैली में लिखा गया उपन्यास है। ठीक है, अब अगर आप बीपीएससी के कक्षाओं के लिए हमसे जुड़ना चाहते हैं, जो कि एक प्रैक्टिस बैच है जिसमें आपको रिकॉर्डेड पूरा दिया जाएगा, रिकॉर्डेड क्लास दी जाएगी, नोट्स दिया जाएगा, टेस्ट सीरीज दी जाएगी और प्लस आपको यहां पर हर एक चैप्टर की प्रैक्टिस करवाई जाएगी। कैसे मिलेगा? व्हाट्सएप करने पर नंबर है छियानवे अट्ठाईस पंचानवे बानवे सैंतीस पर। ठीक है, खरोष्टी लिपि भारत के किस क्षेत्र में प्रचलित थी? दक्षिणी, पश्चिमी, उत्तर या पूर्वोत्तर भारत में? तो राइट आंसर इसका क्या हो जाएगा कि खरोष्टी लिपि जो थी यह पश्चिमोत्तर क्षेत्र में थी। खर का मतलब होता है गधा। गधे के जो होंठ होता है, होंठ होता है, बड़ा बदसूरत होता है, जिसके कारण इसका नाम ये देखने में सुंदर नहीं थी, जिसकी वजह से इसका नाम खरोष्टी पड़ गया। ठीक है, तो साथियों आज की क्लास कैसी लगी जरूर बताइएगा। कल फिर इसी समय रात को आठ बजे आप सबसे मुलाकात होगी। कहीं जाइएगा मत, रात को आठ बजे मुलाकात करिएगा, लाइव रहिएगा। और कल सुबह भी आप सबकी एक क्लास होगी, कल सुबह भी एक क्लास होगी और रात को भी एक क्लास होगी, प्रैक्टिस लाइव। और अब हम लोग चलते हैं नौ बजे वाली क्लास में। तो आज के लिए इतना ही, बहुत बहुत धन्यवाद, नमस्कार, जय हिंद, शुभ रात्रि।